नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। शनिदेव का राशि परिवर्तन मतलब पिछले ढाई साल से चल रहे अनुभव में होने वाला अगले ढाई साल के लिए बदलाव, क्योंकि शनिदेव किसी भी राशि में ढाई साल तक गोचर करते हैं। सभी ग्रहों की तुलना में शनिदेव का राशि गोचर काल सबसे बड़ा होता है और शनिदेव के फलों का प्रभाव भी बहुत शक्ति से और प्रखरता से अनुभूत होता है। इसका कारण है क्योंकि शनिदेव न्यायाधीश है, इसलिए आपको आपके ही कर्मों के अच्छे बुरे फल देते हैं। जैसा आपका कर्म होगा वैसे ही आपको फल मिलेंगे। शनिदेव 29 अप्रैल 2022 को राशि परिवर्तन करेंगे। शनिदेव का ये राशि परिवर्तन अपनी स्वराशि मकर राशि से अपनी प्रिय राशि कुंभ राशि में होगा। इसलिए इस गोचर में शनिदेव सभी को कुछ न कुछ शुभ फल अवश्य देंगे, लेकिन दृष्टि योग से कुछ अशुभता भी रहेगी, क्योंकि कुंभ राशि से शनिदेव की तीनों दृष्टियां शत्रु राशियों पर रहने वाली है। अब शनिदेव के कैसे फल मिलेंगे इसे समझने के लिए ज्योतिष अनुसार शनिदेव कौन से विषयों के कारक है इसे समझना भी आवश्यक है। जैसा कि मैंने पहले बताया, शनिदेव न्यायप्रिय है, न्यायाधीश है, इसलिए सजा के रूप में दुख, दरिद्रता, मानसिक और शारीरिक पीड़ा शनिदेव के कारण ही भुगतने पड़ते हैं। शनिदेव के नकारात्मक फलों में किसी भी काम में देरी, दिक्कतें, उदासीनता, शारीरिक कष्ट, अकेलापन, कमियां, नुकसान, दुर्भाग्य ऐसी बातों का अनुभव होता है। लेकिन शनिदेव शुभ गोचर में और प्रसन्न रहने पर देते से भी बहुत ढीले हाथों से भर भर के देते हैं। मतलब राजा को रंक और रंक को राजा बनाने का सामर्थ्य सिर्फ शनिदेव के फलों में ही होता है। इसके साथ ही शनिदेव का हमारी आयु पर विशेष रूप से प्रभाव होता है। शनिदेव व्यवहार ज्ञान, कूटनीति, परिश्रम, सेवा, नियमबद्ध कार्य, दीर्घकालीन योजनाओं के भी कारक माने जाते हैं। आत्मसंयम और सहनशीलता के साथ कंसंट्रेशन, स्टेबिलिटी, ये भी हमें शनिदेव से ही प्राप्त होती है। काला रंग, लोहा, कोयला, प्लास्टिक, ऑयल, खेती, खदान, मजदूर और वृद्ध व्यक्ति भी शनिदेव से ही देखे जाते हैं। इस तरह से शनिदेव का हमारे संपूर्ण जीवन पर बहुत गहरा असर रहता है। इसलिए शनिदेव के राशि गोचर को जानना अत्यंत आवश्यक हो जाता है।
शनिदेव का कुंभ राशि गोचर 29 अप्रैल 2022 से 11 जुलाई 2022 तक और बाद में 17 जनवरी 2023 से 28 मार्च 2025 तक रहेगा। बीच में वक्री होने के कारण 12 जुलाई से 16 जनवरी 2023 तक शनिदेव पुनः मकर राशि में ही रहेंगे। आपकी मकर राशि अनुसार शनिदेव का कुंभ राशि गोचर आपकी राशि से द्वितीय भाव में होगा। आपके लिए साढ़े साती का अंतिम पर्व शुरू होने जा रहा है, मतलब और ढाई वर्ष के लिए साढ़े साती जारी रहेगी। मकर और कुंभ राशि वालों के लिए शनिदेव आपके राशि स्वामी है, इसलिए साढ़े साती में अन्य राशियों की तरह शनिदेव सर्वथा अशुभ नहीं होते। अभी तक मकर राशि गोचर में शश नामक राजयोग का लाभ आपको मिला होगा। कोरोना जैसी महामारी में अपने कार्यक्षेत्र में, सार्वजनिक जीवन में अपने आप को स्थापित करने में दिक्कतें हुई होंगी। जीवन साथी से मतभेद हुए होंगे, परिश्रम ज्यादा करने पड़े होंगे, लेकिन ऐसा तनाव झेलकर बहुत शांति और संयम के साथ आपने ऐसी स्थितियों का सामना किया होगा। आपकी पद प्रतिष्ठा को संभाल के रखा होगा और सफलता की ओर कुछ कदम आप आगे बढ़े होंगे। 29 अप्रैल के बाद शनिदेव के कुंभ राशि गोचर में ऐसे कौन से शुभ फल मिलेंगे, इसे समझने के लिए शनिदेव का आपके जीवन पर कौन-कौन से क्षेत्र पर प्रभाव रहता है, इसे भी समझिए। शनिदेव पहले तो आपके राशि स्वामी है, इसलिए आपका स्वभाव, आपका स्वास्थ्य, आत्मबल, व्यक्तित्व ये तो है ही, लेकिन शनिदेव आपकी राशि से द्वितीय भाव के भी स्वामी है, मतलब आपके जीवन में आपकी धन संपत्ति, आर्थिक निवेश, पारिवारिक सुख, आपकी वाणी, ऐसे क्षेत्र भी शनिदेव ही नियंत्रित करते हैं। अभी शनिदेव का गोचर मूल त्रिकोण राशि में, मतलब प्रिय राशि में रहेगा, इसलिए आपको द्वितीय भाव से संबंधित शुभ फल अवश्य मिलेंगे, लेकिन साढ़े साती है तो अशुभता ज्यादा ही रहेंगी। ऐसी अशुभता को समय रहते जानकर सचेत होना आवश्यक है, यही ज्योतिष का उद्देश्य है। आने वाले ढाई वर्ष में आपका पूरा जोर अपनी धन संपत्ति बढ़ाने पर रहेगा। आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए आप प्रयासरत रहोगे। इस कालखंड में परिवार में पैतृक संपत्ति का बंटवारा हो सकता है। खेती से, खदान से संबंधित कार्यों से, नौकरी, मेहनत के कार्य, सर्विस प्रोवाइडिंग कार्यक्षेत्र, इंजीनियरिंग, टेक्निकल ऐसे क्षेत्रों से धन का आगमन नित्य रूप से जारी रहेगा। धन प्राप्ति में निरंतरता रहेगी और आपकी धन संपत्ति में वृद्धि अवश्य होगी।
आपको पैसों की कमी की चिंता नहीं रहेगी। इसके विपरीत आप अपनी जमा पूंजी सुरक्षित रखने के लिए चिंतित रहोगे, अपने खर्चों को नियंत्रित करोगे और बहुत ही सोच समझकर, जांच परख कर बड़ी रकम का निवेश करोगे। ऐसे ही ज्योतिष शास्त्र के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे इस RightView Astro चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाइए। मेरे इस चैनल पर आप सही दृष्टिकोण से ज्योतिष ज्ञान प्राप्त कर सकते हो और साथ ही बिल्कुल सरल शब्दों में आसानी से सीख भी सकते हो। शुरू से अंत तक अवश्य देखिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट भी जरूर कीजिए। पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाने में आप व्यस्त रहोगे। परिवार में सुख शांति स्थापित करने में आपको सफलता मिलेगी। आपको अच्छे स्वास्थ्य के लिए आहार में कुछ पथ्यों का पालन करना होगा। ये गोचर काल आपके जीवन साथी के लिए अच्छा नहीं है। आपके जीवन साथी के कारण आप परेशान रह सकते हैं। इस गोचर काल में आपको सोच समझकर बोलना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं बोलना है जिससे किसी को दुख पहुंचे या मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़े। लोग आपकी बातों की अनदेखी कर सकते हैं। शनिदेव की तृतीय दृष्टि आपकी राशि से चतुर्थ भाव पर रहेगी। इस दृष्टि योग के कारण आपको आपकी माता के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। इसके साथ ही जमीन जायदाद से संबंधित, रहते मकान से संबंधित कोई विवाद हो सकता है। आपके करीबी रिश्तेदार भी आपसे नाराज हो सकते हैं। आपकी बातों का गलत मतलब निकाला जा सकता है, जिससे विवाद बढ़ सकते हैं। शनिदेव की सप्तम दृष्टि अष्टम भाव पर भी रहेगी। इस दृष्टियोग से आपको अपनी धन संपत्ति की नुकसान का भय लगा रहेगा और साथ में आप अपने स्वास्थ्य को लेकर भी चिंतित रहोगे। इस कालखंड में आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। लड़ाई झगड़ों से, शत्रुता से दूरी बना के रखना होगा। किसी को कोई आश्वासन नहीं देना है, ना ही किसी के भरोसे महत्वपूर्ण काम छोड़ने हैं। आपका भरोसा टूट सकता है और आपकी ही गलतियों के कारण आपको अपमानित होना पड़ सकता है। शनिदेव की दशम दृष्टि आपकी राशि से एकादश भाव पर रहेगी। यह भाव आपकी इच्छाएं, सभी तरह के लाभ दर्शाता है। शनिदेव की दृष्टि योग से आपकी आय में अपेक्षाकृत कमी रहेगी। नौकरी व्यवसाय में आपको आमदनी बढ़ाने के लिए ज्यादा परिश्रम करने होंगे। इसी भाव से मित्रता आपके हितैषी लोग भी देखे जाते हैं। आपकी बातों से आपके मित्र नाराज हो सकते हैं। आपके हितैषी लोग भी इस कालखंड में आपसे दूरी बना के रखेंगे। आपकी सुनने वाला कोई नहीं होगा, किसी का साथ नहीं मिलेगा। इस तरह से शनिदेव के कुंभ राशि गोचर में आपका अनुभव रहेगा। सभी के स्वास्थ्य और सुख समृद्धि की शुभ कामनाओं के साथ विदा लेता हूं। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।